साइलेंट फिल्मों का Stunt Star जो इतना लोकप्रिय हुआ कि जब पहली बोलती फिल्म बनाई गई तो हीरो के लिए पहली चॉइस वही थे। वो हीरो बने भी, लेकिन भाषा आड़े आ गई और जैसे जैसे फिल्मों में आवाज़ बढ़ती गई उनका करियर ग्राफ नीचे जाता गया। मैं हूं नीतू और आज बात करूंगी भारतीय फिल्मों के पहले Stunt Star, भारतीय फिल्मों का डगलस फेयरबैंक्स कहे जाने वाले और बोलती फिल्मों के पहले हीरो master vitthal की। Master vitthal पहली बार फिल्म स्क्रीन पर नजर आए एक नर्तकी के रूप में। जी हाँ, एक फीमेल डांसर के रूप में। मैंने आपको पहले भी बताया था कि जब फिल्मों की शुरुआत हुई थी तो ज़्यादातर मर्द ही महिलाओं की भूमिका अदा किया करते थे। धीरे-धीरे फिल्मों में महिलाओं का प्रवेश हुआ, पर तब भी ज़्यादातर एंग्लो इंडियन हीरोइंस ही पर्दे पर दिखाई देती थी। तो master vitthal ने बाबूराव पेंटल की मूक फिल्म कल्याण खजीना में एक नर्तकी के रोल से स्क्रीन पर एंटर किया। हालांकि वो पहले से ही बाबूराव पेंटर की फिल्म कंपनी महाराष्ट्र फिल्म्स में बतौर फिल्म एडिटर काम कर रहे थे, लेकिन इसके बाद वो एडिटर के साथ-साथ फिल्मों में डांसर के अलावा छोटे-छोटे रोल्स भी करने लगे। अभिनय का अनुभव उन्हें बचपन से था, क्योंकि वो बचपन से ही एक Marathi नाटक कंपनी के साथ काम कर रहे थे। 1925 में master vitthal शारदा स्टूडियोज़ के साथ काम करने लगे, जिसके संस्थापक थे नानू भाई देसाई। लेकिन इसके मालिकों में दो नाम और शामिल थे, आनंद प्रसाद कपूर और हर्षद राय मेहता। शारदा स्टूडियोज़ ने master vitthal को फिल्मों में बतौर हीरो इंट्रोड्यूस किया। फिल्म थी 1926 की रतन मंजरी। इसके बाद से ऐसा हुआ कि शारदा स्टूडियोज़ की हर फिल्म में हीरो master vitthal ही होते थे। नानू भाई देसाई ने कंपनी की बहुत सी स्टंट फिल्मों का डायरेक्शन किया था। उन फिल्मों में master vitthal एक एक्शन हीरो के रूप में उभर कर आए और शारदा स्टूडियो के स्टार अट्रैक्शन बन गए। ऐतिहासिक फिल्मों में वीर मराठा या राजपूतों का अभिनय करते हुए उन्हें वो लोकप्रियता मिली कि 1930 तक वो भारतीय सिनेमा के हाईएस्ट पेड मेल स्टार बन गए थे। वो एक प्रोफेशनल रेसलर थे। उनकी कद काठी और एटीट्यूड स्टंट फिल्मों में बिल्कुल फिट बैठता था और पर्दे पर उन्हें एक्शन करते हुए देखना लोगों को बहुत पसंद आता था। मगर वो दौर था साइलेंट फिल्मों का। फिल्मों में आवाज़ लाने की तैयारियां चल रही थीं। ऐसे में Marathi फिल्मों में master vitthal की पॉपुलैरिटी को देखकर ardeshir irani ने उन्हें भारत की पहली बोलती फिल्म में बतौर हीरो काम करने की पेशकश की और master vitthal ने उनका ऑफर एक्सेप्ट भी कर लिया। लेकिन कॉन्ट्रैक्ट तोड़ने के कारण शारदा स्टूडियोज़ ने उन पर मुकदमा कर दिया और तब जानते हैं उनकी तरफ से किसने केस लड़ा? मोहम्मद अली जिन्नाह ने।
master vitthal केस जीत गए और अगले ही साल वो भारत की पहली बोलती फ़िल्म आलम आरा में बतौर हीरो नज़र आए। मगर उनका हिंदी डिक्शन अच्छा नहीं था, तो उन्हें पूरी फिल्म में ज़्यादातर ट्रांस की अवस्था में दिखाया गया और उनके हिस्से बहुत कम डायलॉग आए। आलम आरा तो हिट रही क्योंकि वो पहली बोलती फिल्म थी, दर्शकों के लिए एक जादू जैसी थी, मगर master vitthal की अपनी लिमिटेशंस थी, इसीलिए आलम आरा के बाद हिंदी फिल्मों में उन्हें कोई बड़ा रोल नहीं मिला और कुछ वो टॉकी के जॉनर के साथ खुद को ढाल भी नहीं पाए। 1932 में वो फिर से साइलेंट फिल्मों की तरफ मुड़ गए, लेकिन साइलेंट फिल्मों का ज़माना भी ख़त्म हो रहा था। master vitthal ने करीब 90 फिल्मों में काम किया। 1928 की साइलेंट फिल्म राज तरंग में उन्होंने डबल रोल भी किया। 1933 में उन्होंने एक टॉकी का निर्देशन किया जो Marathi में राजा और हिंदी में आवारा शहजादा के नाम से बनी। इस फिल्म में हीरो का डबल रोल किया साहू मोदक ने, लेकिन हिंदी सिनेमा में बात नहीं बन पा रही थी, इसीलिए 1934 के बाद master vitthal Marathi cinema में लौट गए। 1940 से वो भालजी पेंढारकर की फिल्मों में लगातार नजर आए और फिर बाद में वो छोटी-छोटी भूमिकाएं करने लगे। सिनेमा में बहुत से ऐसे कलाकार हुए जो बदलती तकनीक के साथ तालमेल नहीं बिठा पाए और फिर दुनिया ने उन्हें भुला दिया। मगर master vitthal को भारतीय सिनेमा के पहले Stunt Star और पहली इंडियन टॉकी के हीरो के रूप में हमेशा याद किया जाता रहेगा।